स्टार प्लस के शो गुम है किसी के प्यार की लीर आक्ट्रिस एश्वर्या शर्मा ने छोड़ा शो क्यों ठाया एश्वर्या ने इतना बड़ा कदम खुद बताया एश्वर्या ने फूट फूट कर रोई एश्वरया शो को छोड़ने के बाद बाखी के किरदार को करती थी ये सीरियल गुम है किसी के प्यार में वेल लेकिन क्या है अब पूरी बज़े और क्यों छोड़ा है शो चलिए आपको बताते हैं पूरी की पूरी खबर इस रिपोर्ट में लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपनी चानल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को तपाएं दोस्तो सीरियल गुम है किसी के प्यार में को दे दिया है एश्वरया शर्मा ने बड़ा जख्का अचानक से एश्वरया ने शोग को छोड़ दिया है और ऐसे में एश्वरया ने अपने एक इंटरव्यू में इस बात का खुलासा भी किया है कि वो क्यों छोड़ रही है शो को एश्वारिया ने कहा कि वो अब अपनी life में नई opportunities को explore करना चाती है और इसी लिए वो अपने सफर को यानि की पाखी के सफर को खत्म कर रही है और यादों से भरा हुआ बैग लेकर जा रही है एश्वारिया ने कहा कि उनको इस शो ने लगभग सब कुछ दिया है और वो हमेशा ही गुम है किसी के प्यार में की टीम की आभारी रहेंगी क्योंकि उस टीम ने एश्वारिया को इस शो से जोड़ा लेकिन दोस्तों ये सब तो एक बहाना है जहां एश्वारिया ने शो को छोड़ा है तो वहीं एश्वारिया ने ये भी कहा है कि वो हमेशा अपने पती के साथ काम करने को मिस करेंगी लेकिन हम आपको बता दें कि ये एश्वारिया बहुत जल्द आप सभी को गुड़ न्यूस सुनाने वाली हैं और वेल ये गुड़ न्यूस प्रोफेशनल नहीं है ये परसनल है खबरों के माने तो एश्वारिया और नील अपना पहला बेबी एक्सपेक्ट कर रहे हैं और शायद इसलिए एश्वारिया ने फिलहाल आक्टिंग को अलविदा कर दिया है और अगर शो की बात करें तो शो में फिलहाल का ट्रैक विराट के आसपास घूम रहा है जो सई और सत्या की शादी को रोकने की कोशिश कर रहा है वेल देखना होगा क्या होगा आगे शो में लेकिन हाँ फैंस पाकी को ज़रूर मिस करेंगे आप क्या कहेंगे हमें कमेंट्स में लिख कर बताएं वीडियो को लाइट और शेयर करना आप ना भूले